गुड इवनिंग फ्रेंड्स बहुत लोगों ने बोला था कि वॉल्यूम क्लियर नहीं था जब मेरा लास्ट फेस्बुक लाइव हुआ मैं आपको सिर्फ आपका ज्यादा समय नहीं लूँगा सिर्फ दो या तीन चीज मैं अभी क्लियर करना चाहता हूँ कि एक पूरा प्लैनिंग है एक ग्रूप से एक लॉबी से जो हमारे तीप्रा साथ को कन्फियूज करने का कोशिश कर रहा है और ये जो प्लैनिंग है वो है कि बुबागरा क्या ग्रेटर तीप्रलैंड का कॉस को डाल्यूट कर देगा फाइनली बीजेबी के संग बिना ग्रेटर तीप्रलैंड का इशू को कॉंस्टिटूशनली सलूशन नहीं लाकर अलायंस कर लेगा ये सब करके ये लोग एक कॉंस्प्रिसी कर रहे हैं हम लोगों को तीप्रा मौथा को कमज़ोर करने के लिए और इसकी पीछे बहुत लोग मिले हुए हैं बहुत लोग मैंने देखा कि CPM के साबरूम के TYF के कुछ पेज में दिखा गया देखो CPM आप लोग के पास 25 साल था अगर आपको तीप्रासा के लिए कुछ करना था आप लोग करते हैं कभी नहीं कि आपने और आज आप उस आदनी को आप क्वेशन कर रहे हो जिसने सिंगल हैंडिटली सिंगल हैंडिटली ग्रेटर तीप्रास का मुव्मेंट को आगे ले ले गया है मैं सबको एक बात बोलना चाहता हूँ मैंने कहा था कि ग्रेटर तीप्रासा को नौकरी दे लिजिए मैंने ये कहा था मैंने ये नहीं कहा कि मैं ग्रेटर तीप्रासा का मुव्मेंट को डाइल्यूट करूंगा और मेरा एक कहना clear है full and final आप लोग को जिसको जो हमेशा confused रहते हैं जिसको पसंद है confused रहने के लिए मैं आपको I am telling you one thing clearly अगर हमारा greater तीप्रा लैंड का solution constitutional solution राइटिंग में government of India नहीं देता है तो ना हम BGB के साथ ना हम CPM के साथ ना कोई और party के साथ हम alliance करेंगे हम अकेला लड़ेंगे अगर जीतेंगे तो जीतेंगे हारेंगे तो हारेंगे लेकिन जब तक हम को राइटिंग में कोई party ये assurance नहीं देता है कि ये constitutional solution लेकर आएंगे और permanent settlement के लेकर आएंगे तब तक हम किसी के संग ना alliance करेंगे ना merge करेंगे इस से ज़ादा और कोई आदनी clear नहीं हो सकता है बीस हजार नौकरी अलग है ग्रेटर तीप्रा लाइन वो economic solution है ग्रेटर तीप्रा लाइन constitutional solution है government of India से हमारा बात होना चाहिए मैं government of India को फिर से दर्ख्वास करता हूँ हमको बुलाइए हम लोग देश के खिलाफ नहीं है एक newspaper ने लिखा कि हम अखंड भारत चाहते हैं greater तीप्रा लाइन हम होने नहीं देंगे greater तीप्रा लाइन का movement खालिस्तान जैसा movement नहीं है खालिस्तान देश से अलग होना चाहता था हम लोग आज भी ready है तिरंगा लेकर सरद में border में बैठकर हम लोग illegal migrants के खिलाब लड़ने के लिए तयार है और हम लोग अपना movement को dilute नहीं करेंगे इससे जादा अगर किसी को बार बार clarify करना हो तो ये मुझसे होगा नहीं और मैं अपने तीप्रा साब को एक बात बोलना चाहता हूँ अगर आपको fight करना है तो fight करो अगर fight नहीं करना है तो जो 70 साल से हो रहा था वो घर में बैठकर आप रहे जाओ मैंने बहुत sacrifice किया है और आने वाले दिन में media जो big चुका है सब नहीं लेकिन कुछ-कुछ media जो big चुका है वो हमें confuse करने का कोशिश करेगा आपको confuse होना है तो आप confuse होगे अगर आपको अपने बुबागरा के उपर विश्वास है तो एक बार देखो हम लोग क्या कर सकते हैं ये मेरा clear message है कि हम अपने constitutional, social, cultural, constitutional demand से नहीं हटेंगे जब तक कोई writing में हमें नहीं देता है greater तीप्रा land अब इसके बाद अगर तब भी भी आपको हमारे उपर विश्वास नहीं है तीप्रा सा लोग तो जाओ vote करो बीजेबी को जाओ vote करो Congress को जाओ vote करो CPM को और 70 साल से जो हो रहा था वो होते ही रहेगा और आप लोग रोते ह रहेंगे एक आन्चुलिक पार्टी जिसका लीडर रेवति तीप्रा से बैट कर बात कर सकता है जो मेवार कुमार जमातिया से बैट कर सकता है जो जितेंदर चोदरी से बैट कर सकता है और कहता है चलो एक संग दिली जाओ अपने तीप्रासा के लिए बात करो आप उसको question क करते हो शर्म आना चाहिए शर्म आना चाहिए I am ready to fight are you ready to fight if you are then we will win but if you are confused if you are weak then nobody can save the tiprasa people don't blame anybody else don't blame anyone else किसको blame मत करो खुद को blame करो कि आप लोग कमजोर हैं और जो cpm के लोग जो यह सब कर रहे हैं यहां में लिख रहा है कोई यह 31 seats 31 seats हो या 0 seats हो अकेला fight करने का हिम्मत होना चाहिए EDC election में अकेला fight करने का हिम्मत था इसके लिए जीते और कल भी हम लोग अकेले fight करने के लिए तयार हैं यह मेरा clear message है अब इसके बाद आपकी उपर है लेकिन मैं back down नहीं करूंगा no compromise on greater tipra land I love all of you all God bless you and happy boys you once again